Hello traders, welcome back to my channel. चलो देख लेते हैं निफ्टी बैंक निफ्टी में क्या व्यूज बन रहे हैं और कल कौन से स्टॉक्स हम यहाँ पर ट्रेड कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हो कि निफ्टी का चार्ट लगा हुआ है और हमने यहाँ पर analysis क्या किया हुआ है। अगर हम यहाँ पर से डेली टाइम फ्रेम में चलेंगे तो हमने यहाँ पर डिस्कशन किया हुआ था कि प्राइस अपने एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस पे आ रहा है जो कि अपना प्रीवियस स्विंग हाई, और प्राइस यहाँ पर स्ट्रक्चर कौन सा बना रहा था, एक बहुत ही अच्छा impulse move, retracement, impulse move, retracement, और यहाँ पर प्राइस एक इंपल्स मूव लगा रहा था। तो यहाँ पर से हमारा ये analysis बन रहा है कि जब तक ये प्रीवियस स्विंग हाई ब्रेकआउट ना हो जाए, ये बहुत ज़्यादा प्लस पॉसिबिलिटीज होगी कि प्राइस जो है वो एक रिट्रेसमेंट दिखाए। इसी वजह से शॉर्ट साइड में एक बहुत ही अच्छा ट्रेड बन सकता है, इसे मैंने बोला था। और यहाँ पर मैंने आपको एक सेटअप भी समझाया था। अगर हम यहाँ पर से फाइव मिनट टाइम फ्रेम में चलेंगे तो मैंने आपको सिंपल क्या बोला था कि यहाँ पर ये एक ट्रेंड लाइन बन रही है, इसे हमें यहाँ पर मार्क करना है। और अगर प्राइस इस ट्रेंड लाइन के नीचे ओपन होता है या फिर रेंज में ओपन होकर इस वाले ट्रेंड लाइन को ब्रेक डाउन कर देता है तो यहाँ पर कोई भी पुल बैक देखकर शॉर्टिंग की अपॉर्चुनिटी लेनी है। और आप यहाँ पर देख सकते हो कि मार्केट आज यहाँ पर खुला, एक पुल बैक मिला, यहाँ पर एक बहुत ही अच्छी निगेटिव कैंडल बनी, यहाँ पर इन्वर्टेड हैमर कैंडल बनी, यहाँ पर हमें शॉर्ट का ट्रेड लेना है, ऊपर हमारा स्टॉप लॉस रहेगा और प्रीवियस डे के लो पर हम टारगेट रख सकते हैं। एक बहुत ही अच्छा रिस्क रिवॉर्ड का यहाँ पर हमारे लिए ट्रेड बना। ठीक है, आज यहाँ पर बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी बनी, कल भी यहाँ पर से बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी बन सकती है। अगर हम यहाँ पर से 15 मिनट टाइम फ्रेम में चलेंगे तो यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा स्ट्रक्चर बन रहा है। तो जैसे कि हमने यहाँ पर बात की हुई थी, प्राइस अपने प्रीवियस स्विंग हाई, आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये प्रीवियस स्विंग हाई का लेवल है, इसके आसपास आ चुकी है। और अगर आप ये पूरा स्ट्रक्चर देखोगे तो प्राइस यहाँ पर एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न बना रहा है। ये वाली ट्रेंड लाइन एक इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन है और कल अगर प्राइस इस लेवल के नीचे ओपन होता है या फिर रेंज में ओपन होकर इस वाले लेवल को, ट्रेंड लाइन को ब्रेक डाउन कर देता है, तो कोई भी पुल बैक देखकर हम यहाँ पर से शॉर्टिंग की अपॉर्चुनिटी ले सकते हैं। अभी ये लेवल मेरे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है, क्योंकि आपको यहाँ पर पता चल रहा होगा कि ये गैप का लेवल है, प्लस प्राइस ने यहाँ पर एक बार सपोर्ट भी लिया हुआ है। और थोड़ा सा और कंफर्मेशन आपको यहाँ पर दे दूं तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि मार्केट एक करेक्शन ले रहा है डाउन ट्रेंड में, एक हम कह सकते हैं कि वीकली टाइम फ्रेम के लिए डाउन ट्रेंड में जाने का ट्राई कर रहा है। मतलब एक इंपल्स मूव लिया, रिट्रेसमेंट लिया, और अगर इसी तरीके से ये इंपल्स मूव कंटिन्यू करता है तो ट्रेंड बेस्ड फिबोनाची एक्सटेंशन हम यहाँ पर यूज कर सकते हैं। सिंपल हमें ट्रेंड बेस्ड फिबोनाची एक्सटेंशन लेना है और प्रीवियस स्विंग को कुछ इस तरीके से लगाना है। और आप यहाँ पर देख सकते हो कि एग्जैक्टली यहाँ पर वन करके हमारा फिबोनाची एक्सटेंशन का लेवल आ रहा है। इसी वजह से ये लेवल मेरे लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम करने वाला है।
यहाँ पर अगर हम कोई शॉर्ट के ट्रेड ले रहे हैं तो ये हमें इंतजार नहीं करना है कि प्राइस इस लेवल को ब्रेक डाउन कर देगी, ठीक है ना। हमें सिंपल हमारा यहाँ पर स्क्वायर ऑफ करना है, प्रॉफिट बुक करना है, और अगर ये यहाँ पर से ब्रेक डाउन करता है तो न्यू पोजीशन हम यहाँ पर ओपन कर सकते हो। और डायरेक्टली आप यहाँ पर देख सकते हो कि 1.618 भी टारगेट रख सकते हो, अदरवाइज ये गैप भी इजीली यहाँ पर फिल हो सकता है। तो ये पूरे सेटअप्स यहाँ पर से बन रहे हैं। और अगर प्राइस यहीं पर से ऊपर जाने का ट्राई कर रहा है तो सिंपल मैं बोलना चाहता हूँ कि आज के दिन का ये जो स्विंग हाई लगा है इसे हमें मार्क करना है। अगर प्राइस इसको क्रॉस करता है तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये जो हाई है यहाँ तक प्राइस जा सकता है और नेक्स्ट रेजिस्टेंस होने वाला है 16,790 का लेवल, ठीक है। तो ये पूरी analysis यहाँ पर मेरी निफ्टी की बन रही है, पूरा आपको analysis बता दिया है। अभी यहाँ पर से बैंक निफ्टी के ऊपर चलते हैं। तो बैंक निफ्टी में भी अगर हम यहाँ पर से डेली टाइम फ्रेम में चलेंगे तो मैंने आपको एक बहुत ही अच्छा सेटअप बोला था। हमने यहाँ पर क्या डिस्कशन किया हुआ था कि प्राइस जो है वो अपने प्रीवियस स्विंग हाई को यहाँ पर से ब्रेकआउट कर रही है और हो सकता है कि प्राइस इसके रीटेस्ट के लिए आए और फिर यहाँ पर से ऊपर चले जाए। और आप यहाँ पर देख सकते हो कि निफ्टी में जिस तरीके से स्ट्रक्चर बन रहा था, impulse move retracement, impulse move retracement, impulse move और यहाँ पर से एक रिट्रेसमेंट, यही स्ट्रक्चर बैंक निफ्टी में भी बन रहा है। तो उसके लिए हमने यहाँ पर सिंपल क्या किया होता, ये लेवल्स आपके लिए फिर से रफ कर देता हूँ, फिर से ड्रॉ करेंगे। हमने क्या डिस्कस किया होता कि एक बहुत ही अच्छा इंपल्स मूव लगा, रिट्रेसमेंट लगा और ये इंपल्स मूव है। तो हम यहाँ पर भी फिबोनाची ट्रेंड बेस एक्सटेंशन का लेवल यूज कर सकते हैं। हम फिबोनाची ट्रेंड बेस एक्सटेंशन का लेवल लेंगे और इस वाले ट्रेंड को यहाँ पर लगा देंगे। और आप यहाँ पर देख सकते हो ये वन करके रेशियो हमारे लिए यहाँ पर मिल जाएगा। और मैंने आपको ये बोल के रखा था कि प्राइस यहाँ पर रेजिस्टेंस ले सकती है, यहाँ पर हमें बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी बन सकती है। जैसे कल के वीडियो में मैंने आपको बोला था, अगर हम यहाँ पर से फाइव मिनट टाइम फ्रेम में चलेंगे तो आज यहाँ पर बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी बनी। ये अपॉर्चुनिटी मैं आपके साथ में शेयर करना चाहता हूँ। यहाँ पर थोड़ा सा रिप्ले कैंडल से ये हटा देते हैं और यहाँ पर क्या सिचुएशन बना, आप यहाँ पर देख सकते हो कि प्रीवियस डे को मार्केट यहाँ पर क्लोज हुआ था, देन प्राइस ने एक बहुत ही बड़ी कैंडल से हमारे इस वाले लेवल का ब्रेकआउट कर दिया। अभी सिंपल यहाँ पर मेरा प्लान क्या बन रहा था, ये हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट लेवल है। मेरा प्लान बन रहा था कि प्राइस यहाँ पर एक पुल बैक दे दे या फिर कोई इनसाइड बार कैंडलस्टिक पैटर्न बना दे, फिर मैं यहाँ पर से लॉन्ग की एंट्री ले सकता हूँ। अदरवाइज प्राइस इसका एक फेक ब्रेकआउट कर दे। अगर फेक ब्रेकआउट करेगा तो मेरे लिए शॉर्ट के ट्रेड्स यहाँ पर बहुत ही अच्छे बनेंगे। तो इसी सेटअप को यहाँ पर मैंने फॉलो किया। सिंपल क्या किया, यहाँ पर वेट किया। आप यहाँ पर देख सकते हो कि नेक्स्ट कैंडल बनी, नेक्स्ट कैंडल बनी, यहाँ पर कोई भी मुझे डायरेक्शन नहीं मिला। और यहाँ पर आप देख सकते हो फोर्थ कैंडल ने डायरेक्टली इस लेवल का ब्रेकडाउन कर दिया। इसका मतलब क्या है, ये हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है।
यहाँ पर इसका फेक ब्रेकआउट हो रहा है। इसका मतलब अगर हमें यहाँ पर कोई पुल बैक मिलता है तो डाउन साइड में एक बहुत ही अच्छा मोमेंटम आएगा। और यही बात मैं मैंने आपके साथ में शेयर की हुई थी कि यहाँ पर हमें डायरेक्टली शॉर्ट नहीं करना है। अगर डायरेक्टली मार्केट यहाँ पर आएगा, कोई रिवर्सल हैमर कैंडल पैटर्न बनाएगा, तो हम यहाँ पर से शॉर्ट नहीं कर सकते। हमें यहाँ पर कोई रिवर्सल पैटर्न ढूंढना है और ये फेक ब्रेकआउट का सेटअप एक बहुत ही अच्छा रिवर्सल पैटर्न है। तो सिंपल यहाँ पर मैंने और एक कैंडल का वेट किया, आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा रीटेस्ट कैंडल बना। मैंने यहाँ पर एंट्री ले ली, जस्ट ऊपर मेरा यहाँ पर स्टॉप लॉस था और टारगेट आज के दिन का लो था और यहाँ पर मुझे बहुत ही अच्छा रिस्क रिवॉर्ड मिल रहा था, इसी वजह से यहाँ यहीं पर मैंने अपनी पोजीशन एग्जिट की। आप यहाँ पर देख सकते हो कि प्राइस ने यहाँ पर आज बहुत ही अच्छा मोमेंटम भी दे दिया और कुछ इस तरीके से सिंपल यहाँ पर ट्रेड बन रहा था। ठीक है, अभी ये डिस्कस कर रहे थे कि यहाँ पर से कल किस तरीके से ट्रेड बन सकता है। अभी सिंपल यहाँ पर भी अगर आप देखोगे थोड़ा सा यहाँ पर से 15 मिनट टाइम फ्रेम में चलेंगे तो प्राइस ने एक इंपॉर्टेंट लेवल पे आप यहाँ पर देख सकते हो कि रेजिस्टेंस ले लिया है। यहाँ पर एक बहुत ही अच्छी ट्रेंड लाइन है जहाँ पर आज के दिन में सपोर्ट लिया हुआ है। अभी तक इस कैंडल इस ट्रेंड लाइन का यहाँ पर ब्रेकडाउन नहीं हुआ है। कल अगर होगा तो यहाँ पर से मैं शॉर्ट के ट्रेड्स लेना चाहूंगा। मैं आपको यहाँ पर कुछ सपोर्ट्स बताना चाहता हूँ। अगर हमें यहाँ पर शॉर्ट के ट्रेड्स बनते, जिस तरीके से ये ट्रेंड लाइन निफ्टी में आज ब्रेकडाउन हुई थी, सेम अगर यहाँ पर हमें कल कल ट्रेड मिलता है तो क्या इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स होंगे। तो सिंपल हमें यहाँ पर भी आप देख सकते हो कि फिबोनाची ट्रेंड बेस एक्सटेंशन का लेवल लेना है, कुछ इस तरीके से लगाना है। आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये वन करके लेवल हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। प्लस यहाँ पर हम थोड़ा सा क्लस्टर बनाते, फिबोनाची एक्सटेंशन लेते और प्रीवियस पुल बैक को लगा देते। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि वन और 1.272 मिलकर यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा फिबोनाची क्लस्टर बना रहे। ये लेवल एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम कर सकता है। प्लस अगर हमें इस वाले लेवल को आगे अगर हम यहाँ पर एक्सटेंड करेंगे, ये लेवल यहाँ पर मैं मार्क कर देता हूँ और इसी लेवल को अगर हम यहाँ पर इस तरीके से आगे एक्सटेंड करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर एक स्विंग हाई भी है। इसी वजह से ये लेवल मेरे लिए एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। अगर ब्रेक हो जाएगा तो 1.618, अगर ये भी ब्रेक डाउन हो जाता है तो ये जो डेली टाइम फ्रेम वाला प्रीवियस स्विंग हाई का लेवल हमने मार्क करके रखा है, प्राइस यहाँ तक आ सकती है, यहाँ पर से बाउंस कर सकती है। ठीक है, ये सारे लेवल्स आपके साथ मैं शेयर करने वाला हूँ। यहाँ पर आप मार्क कर सकते हो, आप यहाँ पर देख सकते हो कि एग्जैक्टली लेवल ये बन रहा है 36,350 का। ठीक है, ये लेवल हमारे चार्ट के ऊपर होना चाहिए। फिबोनाची क्लस्टर बन रहा है, किस तरीके से बन रहा है पूरा analysis आपको यहाँ पर बता दिया है। सिर्फ लेवल नहीं बताया है, यहाँ पर लाइव analysis करके बताया है। ठीक है, अभी यहाँ पर किस तरीके से ट्रेड लेंगे, एक तो शॉर्ट का ट्रेड हमने यहाँ पर डिस्कस कर लिया और दूसरा लॉन्ग का ट्रेड बनेगा जो कि हमारा यहाँ पर वन करके एक्सटेंशन लेवल है। अगर प्राइस इस लेवल को ब्रेकआउट करता है तो ही मैं लॉन्ग लूंगा, अदरवाइज यहाँ पर मैं इंटरेस्टेड नहीं रहूंगा। तो ये पूरा analysis बन रहा है निफ्टी और बैंक निफ्टी में।
अभी यहाँ पर से स्टॉक्स की तरफ चलते हैं। तो सबसे पहला स्टॉक यहाँ पर मैंने एक्साइड इंडस्ट्रीज का सिलेक्ट किया है। अगर हम डेली टाइम फ्रेम में चलेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि एक बहुत ही अच्छा यहाँ पर ब्रेकआउट हो चुका है फॉलिंग वेज पैटर्न का। देन प्राइस एक इंपॉर्टेंट लेवल पे आ रही है। आप यहाँ पर देख सकते हो प्राइस ने यहाँ पर सपोर्ट लिया था, प्राइस ने यहाँ पर रेजिस्टेंस लिया था और प्राइस अभी यहाँ पर कंसोलिडेट कर रही है। यहाँ पर एक बहुत ही अच्छी ट्रेंड लाइन भी है। आप यहाँ पर देख सकते हो कि प्राइस इस वाले ट्रेंड लाइन का सपोर्ट लेके ऊपर जा रही है और अभी प्राइस इस वाले ट्रेंड लाइन के आसपास आ चुकी है। अगर हम यहाँ पर से 15 मिनट टाइम फ्रेम में चलेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि प्राइस लगभग यहाँ पर आ चुकी है, मतलब ट्रेंड लाइन को टच कर दिया है। अभी कल हमें यहाँ पर से एक बहुत ही अच्छा ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है। ये ऊपर की रेजिस्टेंस वाली ट्रेंड लाइन, ये नीचे की हमारी सपोर्ट वाली ट्रेंड लाइन। अभी जिस भी डायरेक्शन में ये ब्रेकआउट दे रहा है उस डायरेक्शन में हमें ट्रेड करना है, एक बहुत ही अच्छा मोमेंटम यहाँ पर बन सकता है। अभी नेक्स्ट जो स्टॉक है वो है S B I N. S B I N भी अपने इंपॉर्टेंट लेवल पे आ चुका है। अगर हम डेली टाइम फ्रेम में चलेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये अपने प्रीवियस स्विंग हाई के, अ, अ, आसपास आ चुका है और प्राइस यहाँ पर रिजेक्शन ले रहा है। अभी रिजेक्शन ले रहा है, मुझे कैसे पता चल रहा है? अगर हम यहाँ पर से 15 मिनट टाइम फ्रेम में चलेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि सेम लेवल पर प्राइस यहाँ पर kind of double top pattern बना रहा है और अगर ये डबल टॉप पैटर्न सक्सेसफुल हो जाता है तो प्राइस यहाँ तक बहुत ही इजीली ट्रैवल कर सकती है। तो उसके बीच में बहुत ही अच्छे ट्रेड्स बनेंगे। यहाँ पर एक बहुत ही अच्छी ट्रेंड लाइन बन रही है, इसे हमें मार्क कर लेना है। अगर कल 5 मिनट टाइम फ्रेम या फिर 15 मिनट टाइम फ्रेम में भी इसका ब्रेकडाउन होता है तो कोई भी पुल बैक देखकर यहाँ पर से बहुत ही अच्छे शॉर्टिंग के ट्रेड्स लिए जा सकते हैं। Low risk high reward trade यहाँ पर बन सकता है। ठीक है, तो ये है मेरी स्टॉक्स की analysis और निफ्टी और बैंक निफ्टी की analysis. होप आपको analysis समझ में आ गई होगी, पसंद आ गई होगी। अगर analysis पसंद आई तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपके फ्रेंड के साथ trading कम्युनिटी के साथ शेयर कर दीजिए और ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो आज के वीडियो में इतना ही रखते हैं। Thank you very much.